हैलो फ्रेंड मेरा नाम है मरीनल गोश और मेरा यूट्यूब चैनल में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपको दिखाएंगे कहा से वाटसेप का UPI ID और QR कोड मिलता है तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना परेगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है प्लीज सस्क्राइब कर लिजी और पास में जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपका नोटिफिकेशन में आ जाए सबसे पहले हमको वाटसैब को ओपन करना परेगा तो हम क्या करेंगे वाटसैब पे क्लिक करते हैंगे तो वाटसैब ओपन हो जाएगा तो हम क्या करेंगे वाटसैब को ओपन कर लेंगे वाटसैब को ओपन कर लेंगे तो ऐसा एक चैट लिस्ट हमको दिखेगा तो देखिए इधर हमको WhatsApp का चैट लिस्स दिख रहा है तो उपर में राइड साइड में हमको 3 dot दिखेगा वे 3 dot ऐप्शन पर जाना परेगा तो हम क्या करेंगे उपर में राइड साइड में जो 3 dot दिख रहा है वे 3 dot ऐप्शन पर ऐगलिक कर देंगे तो देखिए इधर payments का page open हो गया इधर सबसे उपर में मेरे को मेरा नाम दिखेगा उसके नीचे UPI ID दिखेगा तो यह UPI ID होता है WhatsApp का अगर कोई मेरा UPI ID send करने के लिए बोलेगा तो इधर से हम यह UPI ID send कर सकते यह UPI ID उसकर के कोई भी हमको पैसा transfer कर सकते तो अभी हम क्या करेंगे अभी हम QR Code open करके दिखाएंगे तो इसके लिए नीचे जो scan payment QR Code का option दिखेगा वोई scan payment QR Code option पे क्लिक करना परेगा उधर क्लिक कर देंगे तो QR Code का page आ जाएगा इधर सबसे पहले हमको scan code का option दिखेगा एई scan code को यूज करके हम किसी का QR Code scan कर सकते करके उसको पैसा transfer कर सकते अगर मेरा QR Code देखना होगा तो मेरे को my code पे जाना परेगा my code option पे चला जाएंगे तो इधर हमको WhatsApp का QR Code दिखेगा तो दिखेए इधर हमको WhatsApp का QR Code दिख रहे यह QR Code को स्कैन करके कोई भी हमको पैसा ट्रांसपर कर सकते तो ऐसे ही हम बहुत ही आसन तरीका से WhatsApp का UPI ID और QR Code ओपन कर सकते I hope मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और बहुत सारे शेयर करना और मेरे को कमेंट करके बताना की कैसा लगा और मेरे चैनल में नए हो तो सस्क्राइब भी ज़रूर करना अज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे कोई नए वीडियो के साथ जाई हिंद